Welcome to Inspire Physics classes friends. आज आपके लिए पहला क्वेश्चन है, न्यूटन के शीतलन नियम के अनुसार किसी वस्तु के शीतलन की दर अनुक्रमानुपाती होती है। वस्तु के ताप के, वातावरण के ताप के, वस्तु के ताप की चतुर्थ घात के या वस्तु एवं वातावरण के ताप के। यानी दोस्तों आपको बताना है कि शीतलन के नियम के अनुसार कोई वस्तु है वो किसी वातावरण में रखी हुई है तो इसके जो शीतलन की दर होगी दोस्तों वो आपको बताना है किसके समानुपाती होगी, यानी प्रोपोर्शनल होगी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, यानी वस्तु एवं वातावरण के ताप के। यानी दोस्तों इसका जो वातावरण का टेम्परेचर होगा टी वन और जितना है नहीं वस्तु का टेम्परेचर हो जाएगा टी टू। दोस्तों इन दोनों टेम्परेचर के अंदर जितना अधिक डिफरेंट होगा, यानी कि जितना अधिक अंतर होगा, उतनी ही वस्तु की जो ठंडे होने की दर होगी या शीतलन की दर होगी वो अधिक होगी। यानी कि दोस्तों जो शीतलन की दर हो जाएगी वो वस्तु एवं वातावरण का जो तापांतर हो जाएगा, यानी कि ताप के अंदर जो अंतर होता है उसके समानुपाती होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदर्श गैस चक्रण ए बी सी डी में होकर ले जाया जाता है जैसा कि पी वी आरेख में दर्शाया गया है, तो चक्रण के दौरान गैस के द्वारा किया गया कुल कार्य होगा। यानी दोस्तों आपको एक पी वी आरेख दिया हुआ है, उसके अंदर आपको बताया कि कोई आदर्श गैस है उसको ए से बी, बी से सी एवं सी से डी से होकर के ले जाया जाता है, यानी सी से ए, ए तक ले जाया जाता है। तो आपको बताना है इस चक्रीय प्रक्रम यानी चक्रीय क्रम के अंदर आपको बताना है कि इसके द्वारा किया गया कार्य होता है। दोस्तों यदि कोई आपको पी वी कोई भी वक्र दिया हुआ हो और उसके अंदर कोई यानी कि चक्रीय ग्राफ हो, तो दोस्तों जो किया गया कार्य होगा तो जो हमारे चक्रीय ग्राफ होता है दोस्तों इसका जो एरिया होता है, क्षेत्रफल होता है, उसके बराबर होता है कुल किया गया कार्य। तो दोस्तों इसका जो यदि आपको कुल किया गया कार्य ज्ञात करना है तो आपको इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा, वही हमारा कुल कार्य हो जाएगा। दोस्तों इसका क्षेत्रफल निकालेंगे वन बाई टू यानी एक त्रिभुज है तो इसका जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो आधार गुणा ऊंचाई हो जाएगा। दोस्तों इसका आधार है वी वन से थ्री वी वन तक है, यानी ये हमारी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी दोस्तों टू वी वन हो जाएगी। तो आधार तो हो गया हमारा टू वी वन. उसी प्रकार से दोस्तों इसकी ऊंचाई हो जाएगी, यानी कि यहाँ पर पी वन है और यहाँ पर थ्री पी वन, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी हमारी टू पी वन। तो दोस्तों ये हो जाएगा इसका एरिया, यानी त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वन बाई टू आधार गुणा ऊंचाई। इसको यदि अपन सोल्व करेंगे तो हमारा बच जाएगा two V one P one. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी दोस्तों यह जो ग्राफ है इसके अंदर जो किया गया कार्य हो जाएगा वो हो जाएगा two V one P one. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इंजन 727 डिग्री सेल्सियस एवं 227 डिग्री सेल्सियस तापमान के दो आशियों के बीच कार्य करता है तो इंजन की अधिकतम संभावित दक्षता होगी। यानी दोस्तों आपको बताना है कि कोई एक इंजन है वह 727 डिग्री सेल्सियस एवं 227 डिग्री सेल्सियस के तापों के बीच कार्य कर रहा है, तो इसकी जो दक्षता है वो आपको बतानी है। तो दोस्तों याद रखना दक्षता का जो फॉर्मूला होता है वो यदि आपको निकालना हो तो उसका फॉर्मूला होता है one minus T two upon में टी वन, या दोस्तों इसको अपन इस प्रकार भी लिख सकते हैं टी वन माइनस के टी टू अपॉन में टी वन। दोस्तों यहाँ पर जो मान दिया हुआ है टी वन का मान दिया हुआ है दो डिग्री सेल्सियस है। यदि इसको केल्विन में चेंज करेंगे तो दोस्तों टी वन का मान हमारा हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा, हज़ार केल्विन हो जाएगा। यानी कि दोस्तों यदि सात सौ सत्ताईस में दो सौ तिहत्तर ऐड करेंगे तो हमारा बन जाए बन जाएगा हज़ार। और जो टी टू का मान हो जाएगा दोस्तों वो कितना हो जाएगा, दो सौ सत्ताईस में यदि अपन दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा हमारा पाँच सौ। तो टी वन और टी टू का मान यदि आप इस फॉर्मूले में रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हज़ार माइनस के पाँच सौ अपॉन में हो जाएगा हज़ार। तो ये हमें प्राप्त होता है पाँच सौ बट्टे हज़ार। यानी दोस्तों इसको यदि आगे आगे सोल्व करेंगे तो ये मान प्राप्त होता है वन बाई टू। यानी जो हमारी इंजन की अधिकतम संभावित दक्षता हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, वन बाई टू। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्म वायु का श्यानता गुणांक होगा ठंडी वायु के श्यानता गुणांक से अधिक, ठंडी वायु के श्यानता गुणांक से कम है या ठंडी वायु के श्यानता गुणांक के समान है या कम अथवा ज़्यादा हो सकता है, बाह्य दाब पर निर्भर करेगा। दोस्तों यह आपको बताना है कि जो गर्म वायु का श्यानता गुणांक है वो ठंडी वायु के सापेक्ष किस प्रकार से चेंज होगा। तो याद रखना दोस्तों, जो वायु यानी कि जो एयर होती है या फिर गैस का श्यानता गुणांक होता है दोस्तों, हमारा श्यानता गुणांक होता है वो एन समानुपाती होता है टेम्परेचर के, यानी कि श्यानता गुणांक टेम्परेचर के समानुपाती होता है। बल्कि दोस्तों यदि आप लिक्विड के लिए देखते हैं यानी द्रव्य के लिए देखते हैं तो द्रव्य के लिए जो श्यानता गुणांक होता है दोस्तों वो टेम्परेचर के व्युत्क्रमानुपाती होती है। लेकिन हमें यहाँ पर वायु दिया हुआ है यानी कि एक गैस दी हुई है, तो यदि गैस का यानी टेम्परेचर बढ़ेंगे बढ़ाया जाएगा उसी प्रकार से उसकी श्यानता का मान भी बढ़ेगा। यानी यदि गर्म वायु है यानी कि इसका टेम्परेचर का मान अधिक है तो दोस्तों इसका श्यानता गुणांक का मान भी अधिक हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई वाला, यानी ठंडी वायु की श्यानता गुणांक से अधिक होगा किसका, गर्म वायु का, क्योंकि इसका टेम्परेचर अधिक है और श्यानता गुणांक होता है वो गैस के लिए टेम्परेचर के समानुपाती होता है। लेकिन दोस्तों याद रखना, यदि आपको यहाँ पर कोई जल या फिर पारा यानी कोई लिक्विड दिया होता यानी द्रव्य दिया होता तो उसके लिए श्यानता गुणांक होता वो टेम्परेचर के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव्यमान एम अचर वेग से एक्स के एक्स अक्ष के समांतर एक रेखा से गति कर रहा है तो मूल बिंदु अथवा जेड अक्ष के सापेक्ष इसका कोणीय संवेग होगा। यानी दोस्तों आपको दिया हुआ है कि कोई एक कण है, ये हमारा दोस्तों एक्स अक्ष है और ये जेड एक्स अक्ष मान है मूल बिंदु से गुजरने वाला। कोई एक कण है दोस्तों एक्स अक्ष के यानी कि समांतर रेखा में यानी कोई we velocity से गति कर रहा है। तो दोस्तों यदि आप मानते हैं कि ये कण यहाँ पर है तो इस कण पर यदि अपन मानते हैं कि ये हमारा स्थिति सदिश है आर वन है और दोस्तों ये यानी कि एक्स अक्ष यानी एच हाइट पर ये क्या कर रहा है, इसकी समांतर दिशा में क्या कर रहा है यानी कि गति कर रहा है। दोस्तों हम जानते हैं जो हमारा कोणीय संवेग का फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा एम और वी क्रॉस आर होता है। ये इस या फिर अपन इसको लिख सकते हैं यानी क्रॉस मल्टीप्लाई को अपन वी आर साइन थीटा भी लिख सकते हैं। तो दोस्तों हमारा जो कोणीय संवेग का फॉर्मूला था वो ये हो जाएगा। और दोस्तों इस फॉर्मूले में अगर अपन देखते हैं कि ये कोण हमारा यदि थीटा है तो दोस्तों ये जो R sine theta is equal to हो जाएगा, ये किसके इक्वल टू हो जाएगा, एच के। तो यहाँ पर यदि आर साइन थीटा की जगह एच रखेंगे तो ये मान हमारा हो जाएगा एम वी एच। अब दोस्तों हम देखते हैं कि द्रव्यमान कण का हमेशा समान रहता है और हमें दिया गया है कि ये समान वेलोसिटी से गति कर रहा है और यानी एक्स के समांतर है, तो सभी जगह यानी कि दोस्तों यानी कि इस रेखा के और एक्स अक्ष के बीच की जो ये दूरी है, डिस्टेंस, ये एच भी समान रहेगी। तो यानी कि दोस्तों जो कोणीय संवेग हो जाएगा वो हमारा हर जगह क्या हो जाएगा, कांस्टेंट रहेगा, नियत रहेगा। तो यानी कि कोणीय संवेग क्या रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी कोणीय संवेग क्या रहेगा, अच्छा रहेगा जेड एक्स के सापेक्ष या मूल बिंदु के सापेक्ष। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए, एक भारी एक समान जंजीर क्षितिज मेज पर के ऊपर रखी हुई है। यदि जंजीर व मेज की सतह के बीच घर्षण गुणांक 0.25 है तो जंजीर की लंबाई का वह अधिकतम भाग जो मेज के एक सिरे के नीचे लटकाया जा, जा सकता वह होगा। यानी दोस्तों आपको दिया हुआ है कि कोई एक जंजीर, एक मेज है, उस पर एक जंजीर रखी हुई है और उसका कुछ भाग लटका हुआ है। दोस्तों आपको बताना है कि इसका कितना मैक्सिमम भाग नीचे लटकाया जा सके कि उससे अधिक लटकाने पर वह नीचे गिर जाए। यानी कि दोस्तों उतना, यानी कि कितना मैक्सिमम भाग नीचे लटकाया जा सकता है। तो देखिए दोस्तों यदि इसका भाग नीचे लटकाया जा रहा है तो उस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ पर जो चेन होगी और ये टेबल के बीच का जो, जो घर्षण बल होगा और दोस्तों ये जो हमारी इसकी यानी जो लटकी हुई चेन का नीचे भार होगा उस कंडीशन में ये दोनों इक्वल हो जाएगा। और जैसे ही दोस्तों इसका थोड़ा और नीचे लटका जाएंगे तो नीचे का भार अधिक हो जाएगा और ये जो हमारा घर्षण बल है वो कम हो जाएगा और चेन हमारी पूरी नीचे आ जाएगी। यदि वह अधिकतम यानी कि भाग नीचे लटका हुआ है और वह चेन यानी जंजीर नीचे नहीं आती है तो उस कंडीशन में क्या होगा कि जो घर्षण बल होगा और जो इसके जंजीर का नीचे के भार होगा वो इक्वल हो जाएगा। दोस्तों उसको इक्वल करते हैं तो अपन उसका मान निकालते हैं। तो सबसे पहले अपन मानते हैं कि जो हमारी चेन लटकी हुई है वो यदि उस संपूर्ण चेन की लंबाई एल है और जो लटकी हुई भाग की लंबाई एक्स है, तो दोस्तों जो भाग हमारी मेज पर होगी उसकी लंबाई कितनी हो जाएगी, एल माइनस एक्स हो जाएगी। और हम मानते हैं कि मानते हैं कि दोस्तों ये चेन है इसकी एकांक लंबाई का जो मास है वो एम है, तो जो चेन हमारी इसके ऊपर रखी हुई है उसका दोस्तों हमारा भार कितना हो जाएगा, उसका जो द्रव्यमान हो जाएगा वो हो जाएगा L minus X into M, और इसका दोस्तों भार हो जाएगा या जो प्रतिक्रिया बल हो जाएगा आर, वो क्या हो जाएगा, इसको यदि द्रव्यमान को जिससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो हो जाएगा इसका भार। और जो चैन लटकी हुई है दोस्तों उसका भार कितना हो जाएगा, उसका द्रव्यमान हो जाएगा हमारा एक्स एम और भार हो जाएगा इसको जी से मल्टीप्लाई कर देंगे। और दोस्तों जो घर्षण बल होता है वो हम जानते हैं घर्षण बल इज इक्वल टू होता है हमारा म्यू आर। तो हमारा जो यदि म्यू का मान अपन रखते हैं जीरो पॉइंट पच्चीस और जो लटकी हुई है यानी कि ऊपर जो चेन रखी दी हुई है दोस्तों उसका जो भार हमें ये दिया हो तो आर का मान ये रखेंगे, तो इसका मान रखेंगे अपन यहाँ पर L minus X into M G और ये इज इक्वल टू हो जाएगा हमारा जो चेन लटकी हुई है उसके भार के, यानी एक्स एम जी के इक्वल टू जाएगा। अब दोस्तों इसको यदि अपन सोल्व करेंगे तो एम जी से एम जी हमारा कैंसिल हो जाएगा और ये जो जीरो पॉइंट पच्चीस है ये तो यदि उसको इधर लेकर के जाएंगे तो इधर तो बचेगा हमारा एल माइनस एक्स और जीरो पॉइंट पच्चीस इधर आकर बन जाएगा हमारा फोर, ये हो जाएगा एक्स। यदि इसको यहाँ से आगे सोल्व करेंगे दोस्तों तो हमारा जो L is L is equal to प्राप्त हो जाएगा वो प्राप्त हो जाएगा five X, L is equal to प्राप्त हो जाएगा फाइव एक्स, या एक्स बराबर निकालते हैं मैं एल अपॉन पाँच। यानी दोस्तों जो चेन का अधिकतम भाग लटका हुआ होगा वो संपूर्ण लंबाई का पांचवा भाग होगा। यदि इसका प्रतिशत यानी प्रतिशत निकालते हैं तो इसको सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा बीस परसेंट किसका, एल का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों ये क्वेश्चन बड़ा जरूर है यानी कि दोस्तों, लेकिन यदि आप इसको खुद से खुद से सोल्व करोगे तो आप इसको इस क्वेश्चन में आपको समय नहीं लगेगा। ये आपको मैंने समझाया है इसीलिए इसमें टाइम लगा है। अब आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, असमान परिच्छेद की क्षैतिज नली में जल प्रवाहित हो रहा है तो नली के संकीर्णित भाग में जल का प्रवाह है। दोस्तों आपको बताना है कि वेग अधिकतम होगा या दाब न्यूनतम होगा, या दाब अधिकतम होगा वेग न्यूनतम होगा, या दाब एवं वेग दोनों अधिकतम होंगे। यानी दोस्तों आपको बताना है कि कोई हमारी एक नली है इस प्रकार से, उसको वह असमित है। दोस्तों आपको बताना है कि जो नली का सबसे संकीर्णतम भाग है यानी सबसे सकड़ा भाग है, तो वहाँ पर आपको बताना है कि इसकी वेलोसिटी और दाब यानी किस प्रकार से चेंज होगी, यानी अधिकतम होगी या न्यूनतम होगी। तो देखिए दोस्तों हम जानते हैं कि जो जल के प्रवाह के लिए ए और वी है दोस्तों, ये इसका गुणन आपस में नियत होता है, यानी जो हमारा एरिया होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है वेलोसिटी के, या वेलोसिटी व्युत्क्रमानुपाती होती है एरिया के। तो दोस्तों जिस जगह पर यानी भाग सक्रिय होगी वहाँ पर इसका क्षेत्रफल कम होगा और क्षेत्रफल कम होने के कारण इसकी वेलोसिटी का मान अधिक हो जाएगा। दोस्तों जहाँ पर यानी भाग यानी इसकी इसका भाग यानी कि कम होगा, संकीर्ण भाग में इसका होगा कि इसकी वेलोसिटी का मान क्या हो जाएगा हमारा अधिकतम हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों अपन दाब की, तो याद रखना जहाँ पर दोस्तों वेलोसिटी का मान अधिकतम होता है वहाँ पर जो दाब क्या होता है कम होता है, यानी जैसे जैसे वेलोसिटी का मान बढ़ा जाता है वैसे वैसे दाब का मान कम होता है। बर्नौली थ्योरम दोस्तों हमें यही बताती है कि यदि ऐसा स्थान जहाँ पर वेलोसिटी का मान अधिक होता है तो वहाँ पर दाब कम होता है, जहाँ पर वेलोसिटी का मान कम होता है वहाँ पर दाब अधिक होता है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि संकीर्ण भाग में क्या हो जाएगा हमारा वेलोसिटी का मान अधिकतम हो जाएगा और दाब क्या हो जाएगा हमारा न्यूनतम हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको दोस्तों एक ग्राफ दिया हुआ है वी स्क्वायर एवं टी के अंदर, तो आपको बताना है कि कौन सा ग्राफ सही है, यानी वी स्क्वायर यानी वी आर एम एस का स्क्वायर एवं परम ताप के बीच सही ग्राफ है। यानी दोस्तों हमारी कोई भी यानी गैस होती है तो इसके अणुओं का जो वर्ग माध्यम मूलमान होता है उसका स्क्वायर एवं परम ताप टी के मध्य ग्राफ बतानी है कौन सी सही होगी। तो याद रखना दोस्तों जो वी आर एम एस होता है यानी अणुओं की गैसों के जो हमारी गति यानी जो इसका वेलोसिटी होती है उसका आरएमएस मान होता है वो अंडर रूट टी के समानुपाती होती है। या दोस्तों अपन कह सकते हैं कि यदि इसका स्क्वायर करेंगे तो यह समानुपाती हो जाएगा हमारा टी के। और हम जानते हैं जब कोई राशि किसी राशि के साथ समानुपाती हो यानी प्रोपोर्शनल हो तो उसका जो ग्राफ होता है दोस्तों वो सीधे रेखा में होता है, जो इस प्रकार से होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, यानी वी स्क्वायर एवं टी के बीच जो सही ग्राफ हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर बीस वाला, यानी बी वाला। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थिति में कोणीय वेग का मान उपयोगी होता है? यानी दोस्तों कोणीय वेग उपयोगी होता है, पहला ऑप्शन दिया हुआ है जबकि वस्तु घूर्णन कर रही है, जबकि वस्तु सरल रेखा में है, जबकि वस्तु का त्वरण सरल रेखा में है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। यानी दोस्तों आपको बताना है कि कोई एक ऐसी वस्तु है तो उसके अंदर जो कोणीय वेग होता है वो कौन से समय में उपयोगी होता है वो आपको बताना है। तो दोस्तों दिए गए ऑप्शन के अनुसार इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जब कोई वस्तु यदि घूर्णन गति कर रही है यानी अपने अक्ष के चारों ओर घूम रही है तो ही दोस्तों इसका क्या होगा, इसके अंदर कोणीय वेग की आवश्यकता होगी। यानी कि दोस्तों यदि कोई वस्तु घूर्णन कर रही है यानी किसी वस्तु के चारों ओर यानी चक्कर लगा रही है तो यह वस्तु यहाँ से यहाँ पर आती है दोस्तों, यानी कि इसके एंगुलर यानी विस्थापन उत्पन्न होता है, यानी हमारा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होता है, और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होने के कारण हमारे इसके अंदर कोणीय वेग भी उत्पन्न हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। यानी दोस्तों कोई वस्तु है जो किसी यानी बिंदु के चारों ओर घूर्णन गति कर रही है तो उससे कोणीय वेग उपयोगी होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। अब आपके लिए आज का अंतिम क्वेश्चन है, यदि एक गोला घन एवं पतली वर्ताकार प्लेट को समान ताप यानी 100 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो कौन पहले ठंडा होगा? यानी दोस्तों आपको बताना है कि एक गोला है और एक हमारा दिया हुआ आपको घन है और दूसरा दिया हुआ है आपको एक प्लेट। तो दोस्तों आपको बताना है यदि दोनों को 100 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाए तो कौन पहले ठंडी होगी? दोस्तों पहले ठंडी होगी वो होगी हमारी प्लेट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों वो क्यों होगी? दोस्तों याद रखना यदि कोई वस्तु को गर्म किया जाता है तो उसे जो एनर्जी उत्सर्जित होती है यानी दोस्तों जो उष्मा उत्सर्जित होती है उसका जो मान होता है वो प्रोपोर्शनल होता है हमारा एरिया के, यानी कि एरिया के दोस्तों समानुपाती होता है। तो सबसे अधिक एरिया होता है यानी क्षेत्रफल होता है दोस्तों वह प्लेट का होता है, और इस कारण जो हमारी प्लेट होती है दोस्तों वो सबसे पहले ठंडी हो जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों इसी क्वेश्चन के साथ हमारे आज के दस क्वेश्चन समाप्त होते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों आप हमारे साथ एग्जाम तक रेगुलर बने रहिए, आपको ऐसे ही क्वेश्चनों की जो वीडियो है वो रेगुलर मिलती रहेगी। तो आप हमारे चैनल को शेयर कर दें, यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। जय हिंद दोस्तों।